Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ बहुत ही इजी और टेस्टी dessert रेसिपी शेयर कर रही हूं, जिसे आप ईद में बना सकते हैं, चाहे तो आप रमज़ान में इफ़्तार में भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी होती है और झटपट से बन जाती है और बच्चों से लेके बड़ों को सभी को ये बहुत पसंद आती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाशनी बनानी है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप भर के शुगर और एक कप पानी इसमें डाल दिया है मैंने। अब इसकी हम चाशनी बनाएंगे। तो इसको एक बार अच्छे से चलाते हुए पहले चीनी को मेल्ट होने देते हैं और जब चीनी मेल्ट हो जाएगी तो पाँच से छः मिनट और इसे पकाएंगे। इतना ही हम इसे पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। उससे पहले हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर लेते हैं। वन फोर टी स्पून भर करके हम इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ में हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे। एक चुटकी के करीब हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। ये ऑरेंज फूड कलर है, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो इसके बिना भी बना सकते हैं। बस अब इसको पका लेते हैं। चीनी मेल्ट हो गई है पूरी तरह से। इसको पाँच से छः मिनट और पकाएंगे और चाशनी हमारी हल्की चिपचिपी होनी चाहिए। इसमें हमें एक तार या दो तार, कोई तार नहीं बनाना है। बस चाशनी हमारी हल्की चिपचिपी हो जानी चाहिए। बस इसी स्टेज पे हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करेंगे। चाशनी हमारी बन गई है। अब चलते हैं हम इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे कढ़ाई ली है मैंने, इसमें दो कप मैं दूध डाल रही हूँ। दूध रेगुलर घर में जो आता है, टोन्ड मिल्क या फुल क्रीम मिल्क जो भी आता है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप ले लिया है दूध और यहाँ पर मैंने देखिए दो से तीन चम्मच ली है कस्टर्ड पाउडर की। कस्टर्ड पाउडर में हम थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। दूध नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दूध अगर आप निकालना भूल गए हैं नॉर्मल टेम्परेचर का तो आप इसे पानी में मिक्स करके भी डाल सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से लम्प्स फ्री बैटर बना करके रख लेंगे। जैसे ही दूध में बॉयल आएगा हम ये कस्टर्ड पाउडर का मिक्सचर जो है इसके अंदर डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूध में बॉयल आने लगा है। अब इसमें हम दो चम्मच चीनी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम दो छोटे चम्मच चीनी ऐड कर लेंगे। और अब आप समझ ही गए होंगे कि हम बना रहे हैं custard cake, जो कि बहुत ही अच्छा, बहुत ही डिलीशियस बनता है और ये बच्चों को खासकर बहुत पसंद आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ा सा और बॉईल करेंगे। तो देखिए इसके अंदर बॉईल आने लगा है। अब इसमें हम कस्टर्ड पाउडर का जो मिक्सचर हमने बनाया था दूध के अंदर वो ऐड कर लेते हैं इसके अंदर। एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद सारा मिक्सचर एक साथ डाल दें और फिर आप इस दूध को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए, चलाते हुए पकाएं। इसको हमें दो से तीन मिनट और पकाना है, इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। तो दो तीन मिनट के लिए हम इसे और पकाते हैं मीडियम हाई फ्लेम पे।
तो तीन मिनट मैंने इसे पका लिया है और हमारा कस्टर्ड रेडी हो गया है। बहुत अच्छे से पक चुका है, थिक हो गया है। अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। इसको हम साइड में रख देते हैं, बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगे, हल्का सा ठंडा करेंगे, इससे ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बेकिंग डिश ले ली है। इसके अंदर हम ये रस्क लेंगे, रस्क को इस तरीके से प्लेस करेंगे। तो इस तरीके से हम पूरे डिश के अंदर ये रस्क लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक लेयर मैंने लगा ली है। के ऊपर हम चाशनी ऐड करेंगे। जो चाशनी हमने बनाई थी वो हल्की आपकी गुनगुनी चाशनी होनी चाहिए, यानी कि हल्की गर्म होनी चाहिए, एकदम ठंडी चाशनी नहीं डालेंगे। गर्म चाशनी डालेंगे जिससे हमारे जो रस्क हैं वो जल्दी से इसे सोक कर लेंगे। चाशनी हमने डाल दी है इसके ऊपर। अब इसके ऊपर हम एक लेयर डालेंगे कस्टर्ड की, जो हमने कस्टर्ड बना के रखा है। कस्टर्ड भी आपका हल्का गर्म होना चाहिए, एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर कस्टर्ड की लेयर हमने लगा दी। इसके बाद हम ऊपर फिर से रस की लेयर लगा देंगे इस तरीके से, और फिर ऊपर से हम चाशनी ऐड करेंगे। चाशनी के बाद फिर से हम कस्टर्ड ऐड करेंगे इसके ऊपर। तो इस तरीके से सारी लेयर को सेट कर लेना है और इसको अच्छी तरह से ऊपर से कवर कर देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्पैटुला की हेल्प से थोड़ा सा कस्टर्ड को फैला लिया है, इस तरीके से फ्लैट कर लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे कटे हुए। तो ड्राई फ्रूट्स जो है आप अपने हिसाब से जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो डाल लें। मैं यहाँ पर थोड़े से बादाम डाल रही हूँ काट करके, थोड़े से काजू डालूँगी काट करके, और थोड़े से साबुत काजू जो है ऊपर हम इसके लगा देंगे, जिससे हमारा ये डेजर्ट दिखने में खूबसूरत भी लगेगा और खाने में टेस्टी तो है ही। तो जो डेजर्ट हम बनाते हैं वो ऊपर से दिखने में खूबसूरत भी लगना चाहिए। तो देखिए ये हमारा बन चुका है custard cake. इसको हम दो से तीन घंटे फ्रिज में रखेंगे, बिल्कुल चिल्ड करके हम इसे सर्व करेंगे। दो घंटे के बाद फ्रिज से निकाल करके हम इसे सर्व करेंगे। देखिए अच्छी तरीके से सेट हो गया है और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुआ है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। And thanks for watching this video.